हेलो स्टूडेंट, तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था स्टाफ वर्टिकल वाला केस, बट वहां पर एंगल ऑफ एलिवेशन था। अब यहाँ पर हम लोग स्टाफ तो वर्टिकल है बट केस निकल के आ रहा है एंगल ऑफ depression वाला ना। सो यहाँ पर ग्राउंड हमारा डिसेंडिंग है, यहाँ पर एंगल ऑफ depression निकल के आ रहा है। इस केस में अगेन जब हम लोग एनालिसिस करने लगेंगे तो हमें डी को डिटरमाइन करना होगा और हमें वी को डिटरमाइन करना होगा। तो जैसे हम लोग एंगल ऑफ एलिवेशन वाले केस में डी और वी को कैलकुलेट किए थे, एज सिमिलर एनालिसिस निकल के आएगा, यानी डी और वी का एक्सप्रेशन वही निकल के आएगा जो एंगल ऑफ एलिवेशन में निकल के आया था। मैं इसे फिर से यहाँ पर नोट कर देता हूँ। सो डी क्या निकल के आ जाएगा, डी निकल के आया था हम लोगों का K S cos square theta plus का सी कॉस थीटा। तो डी इस केस में भी वही निकल के आ जाएगा जो प्रीवियस केस में निकल के आया था। एज सिमिलर जब हम लोग वी निकालने लगेंगे यानी कि एलिवेशन निकालने लगेंगे, इसका एक्सप्रेशन भी वही निकल के आ जाएगा। क्या था expression? Half K S sine two theta plus का सी साइन थीटा। चलो, तो चेंज क्या होगा? चेंज हो जाएगा पी पॉइंट का, यानी कि जो हमारा स्टाफ है, लेवलिंग स्टाफ है, उस पॉइंट का, है ना, जो रिड्यूस लेवल होगा उसको डिटरमाइन करने का तरीका चेंज हो जाएगा। तो इसे देख लेते हैं हम लोग। तो R L of levelling staff वाले पॉइंट का, so R L of staff station, staff station ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा जो instrument है उसका जो हाइट ऑफ instrument है, यानी कि height of instrument, now height of instrument यानी कि इस लेवल तक का हाइट हो गया। नाउ इसमें हम लोग क्या कर दें, वी यानी एलिवेशन को माइनस कर दें और जो एच है इसको भी माइनस कर दें। एच क्या हो जाएगा, जो मिडल हेयर है, है ना, इसके करस्पॉन्डिंग स्टाफ पर जो रीडिंग है वहां से लेकर के ग्राउंड तक की जो हाइट है, है ना, उसी को एच से रिप्रेजेंट कर रखा है। सो वी और एच को माइनस कर देंगे एच आई से, तो अपन को जो पी पॉइंट है यानी कि लेवलिंग स्टाफ है उस पॉइंट का अपन को रिड्यूस लेवल मिल जाएगा। सो इसमें से माइनस कर देते हैं वी को और माइनस कर देते हैं एच को, तो फाइनली हमें एक्सप्रेशन मिल गया स्टाफ स्टेशन के रिड्यूस लेवल पॉइंट का। चलिए, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस कर लेंगे सेम टॉपिक पर न्यूमेरिकल्स। Thank you.